हेलो फ्रेंड्स नमस्कार दोस्तों आज आपको यूट्यूब इंडिय अपडेट में आपका हार्दिक स्वागत है आज हम आपको ये जानकारी देने जा रहे हैं कि वनवासियों के लिए भी और गाउंवालों के लिए भी उच्छा का सरकार अच्छा प्रवंत करने जा रही है तो हम ये देखते हैं कि ये बातें मुख्यमंत्य योगी आदित नात ने भी रविवार को बवनी में के करिकांड चप्टी की स्थिति सेवा कुझ आश्रम में वनवासि समागम से को संबोधित करते हुए कहा है कि उन्हो कुझ आश्रम में आदिवासि छात्रा साधना से मुलाकात की और ये कहा है कि बच्चों को आगे से आगे सिक्छा दी जाए वो जाकर गौव में विलेज में गुमें और उन्होंने देखा कि उन्होंने बच्चों से पूछा तो उन्होंने कहा बच्चोंने कि मैंने बेटा तक ही पढ़ाई क्योंकि तो कारण बताए गया कि एक तो नजदीकी में कोई कॉलेज नहीं है उपर से आर्थिक सिती भी ठीक नहीं है योगी ने कहा कि उस बच्ची की बात से मुझे लगा बनवासी बच्चीयां आगे बढ़ना चाहती हैं तो इनको आगे बढ़ने की किरण नहीं मिल पा रही हैं तो इससे हम यह देखते हैं कि उन्होंने रास्टी लोग समता पार्टी के रास्टी अधिक्षक को भी उन्होंने यह ध्यान दिया इससे हम यह देखते हैं कि उन्होंने यह देखा कि पूरु दोरे के दूसरे दिन शौनाद्र पहुंचे और रास्ट पति रामनात कोविद ने वनवासी समागम को सम्भोदित करते हुए कहा वनवासी समागम समभव नहीं है सही माहने में तो नागरियपिकास और वनवासी विकास एक दूसरे के पूरक हैं महत्ता को कभी भुलाया नहीं जा सकता आसरी राम की विजय की आधार पर भी बनवासी ग्राम बासी ही रहेंगे क्योंकि अगर ग्राम से सुधार नहीं होगा तो देश का विकास भी संभव नहीं माना है पनवासी विद्यार्टियों को उच्छ सिक्षा मुफ्त मिलेगी इस दोरान उनके रहने और खाने आदी की सुविधा को भी सरकार की ओर से स्मिशुक दी जाएगे कुछ सिख्षा ग्रहन करने की सिख्षा रखने वाले विध्यार्टियों को अधिकारों की भी मदद से सिख्षां को प्रवेश दिया जाएगा मिस्टر योगी जी का मुक्मती योगी जी का आधिनाच का कितना अहाथ है और वो बच्चो को ग्रामबासी बच्चो को आगे बढ़ाने के लिए कितना अच्छा प्रवंद करने जा रहे हैं So friends, यदि आपको मेरा YouTube पसंद आया हो, इसको लाइक और सब्सक्राइब करें, धन्यवाद, फिर आगे मिलते हैं.